जोतिश ग्यान चैनल के सदस्यवन अपना प्यार देने के लिए सब्सक्राइब कीजिए जोतिश ग्यान चैनल को और इस बैल आइकन को दमाएं ताकि अपलोड वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले नमस्कार मित्रो मैं आचारिय अबिजिश शर्मा हमारे आपके हम सब के चैनल जोतिश ग्यान में एक बार फिट से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं उन जातकों के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर डी से प्रारंब होता है इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ दीना मक्षर वाले जातकों का आचार, विचार, व्यभार, शुभाव, शुबरंग, शुबदिन विवाह वर्ष्व कौन से वर्ष में मिलती है इने सफलता जो करियर को देती है एक स्रेस्टम का जोती शब्द वर्णमला में बताया गया है कि जिन व्यक्तियों का नाम डी से प्रारंब होता है ये जातक कुशल प्रिशाशक, विद्वान इवं अच्छे मार्ग दर्शक होते हैं बहुती नपातुला बोलने के चलते अपनी वानी के बल पर अपने कारिय आसानी से निकाल लेते हैं यह लोग अपने लक्ष के प्रती पूर्ण रूप से वफादार होते हैं वे अपने लक्ष को पाने के लिए किसी भी परिस्तिति का डटकर सामना करते हैं डीना मक्षर वाले जातक बड़े ही सुझाभी मानी होते हैं और स्वयम के मानसम्मान को किसी तरह की हानी ना पहुंचे इस बात का पूर्ण ध्यान रखते हैं इन लोगों को किसी प्रकार के जिम्मेदारी दी जाये तो उसे बहुत ही कुशलता पूर्वक पूर्ण करते हैं डीना मक्षर वाले जातकों के अंदर आत्म विश्वास भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है वैसे तो यह लोग बड़े ही साधारन सुभाव और उच्च विचार के धनी होते हैं किन्तु कोई गलत बात इनकी प्रतिष्टा पर आ जाये तो सोयम को किसी भी हद तक जाकर सही साबित करकर ही दम लेते हैं यह लोग एक आएक बहुत जल्द किसी पर विश्वास नहीं करते हैं दीना मक्षर वाले लोग कूटनीती एवं राजनीती के प्रकांड विद्वान होते हैं जीवन में यदि उन्नती की बात की जाये तो यह लोग किसी के सहरे से आगे बढ़ते हैं और लक्ष में अपार सफलता भी हासिल करते हैं इन लोगों में पाई जाने वाली एक और विशेषता आप यह भी देख सकते हैं कि यदि कभी इनका भग्य साथ ना भी दे तो यह जल्द विचलित नहीं होते स्वयम के विवेक से किसी भी स्तिती को आसानी से समाल लेते हैं किसी जरूरतमंद की मदद की बात आने पर फिर वो इनका दुश्मन ही क्यों न हो एक बार हाथ आगे बढ़ाने में पीछे नहीं हटते इस बात को आप ऐसे समझ सकते हैं कि यह लोग किसी की भी मदद करने के लिए सदेव ततपर होते हैं यह लोग future की ना सोचकर present को कैसे enjoy किया जा सकता है इस बात में पूर्ण विश्वास रखने वाले होते हैं दीना मक्षर वाले लोगों में एक विशेश तरह का लुभावना अंदाज देखा जा सकता है जो अन्य लोगों को इनकी तरफ खींचता है इनकी वाक चातुरियता के दम पर यह लोग मैफिल जीतने के माहिर माने जाते हैं दीना मक्षर वाले लोग भाग्ये से ज़्यादा कर्म पर विश्वास रखने वाले होते हैं एक एक इनकी मन की बात को जानना बहुत आसान नहीं होता क्योंकि यह लोग अपने मन की बात को हर किसी के साथ शेयर नहीं करते और नहीं आप इनके मन में क्या चल रहा है इस बात को ग्यास कर सकते हैं किन्तु सामने वाले व्यक्ति के मन की भावनाओं को यह बहुत आसानी से पढ़ लिते हैं सोयम की चातूर्यता के दम पर यह लोग समाज परिवार व्यापारिस्तान में अपना एक अलग ओदा बना लेते हैं इन्हें अपने परिवार मित्रगणों के साथ समय व्यतीत करना बहुत पसंद होता है यह लोग चाहे किसी भी कारिय शेत्र में कारिय क्यों ना कर रहे हों किन्तु सोयम की कर्मदक्षता के दंपर जीवन में सफलता हासिल करने वाले होते हैं तुमित्रों यह तो बात हुई डीनामक्षर वाले जातकों में पाई जाने वाली विशेशताओं की आईए जान लेते हैं इनमें पाई जाने वाली कुछ कमियों के बारे में अक्सर आप देख सकते हैं कि डीनामक्षर वाले जातक सुनते सबकी हैं किन्तु करते सोयम के मन की हैं जो कारिय इनके मन को भाता है यह सिर्फ वही कारिय करते हैं फिर चाहे अन्यत्र कारियों के लिए दूसरे व्यक्ति इन्हें कितना ही कहते रहें। इस बात की इन्हें परवा नहीं होती। यदि इन लोगों को कोई गलत बात बोल दे तो यह लोग बहुत जल्द तिल मिला जाते हैं। और सोयम का आपक हो बैठते हैं। और उस खोय हुए आपे में कुछ ऐसा कर बैठते हैं जिसका पच्तावाईने जीवन परियंद भूगना पड़ता है। यह लोग अधिक विनम्रता का दिखावा तो करते हैं किन्तो इनके मन में कुछ और ही चल रहा होता है। सोयम की मोज मस्ती के चलते यह लोग अपने करियर से रिलेटेट कारियों को सही समय पर नहीं कर पाते। या फिर यह कह सकते हैं कि कई बार इन लोगों के अंदर लेजीनेस भी देखी जाती है। बात करें दि करियर की तो टेकनोलोजी, पुलिस, पत्रकार, कलाकार, सरजन, गुप्तचर, न्यायले वे होटल जैसे शेत्रों के अंदर मिलती है इने सफलता। या फिर यह कह सकते हैं कि बताए गए शेत्रों में भाग्य अजमाने पर जल्दे देखने को मिलते हैं स्रेष्ट परिणाम। तो आए जानते हैं प्यार के मामले में क्या कहती है इनकी किस्मत। प्यार के मामले में यह लोग काफी जिद्धी होते हैं। जो इने पसंद हो उसे पाने के लिए किसी भी प्रकार की कमी नहीं छोड़ते। अपने प्यार को कैसे खुश रखा जा सकता है इस बात का ग्यान इने परिपूर्णता से होता है। और देड सवेर अंतिताय अपने प्यार को हासिल कर लेते हैं। शुबरंग मजंटा तोतई ग्रीन वरेड मानने हैं। शुबदिन मंगलवार गुरुवार वशनिवार मानने हैं। बात करें दी डीना मक्षर वाले जातकों के विवावर्ष की तो 24, 25, 27, 29, 32 वे वर्ष को बताया गया है विवाकारक वर्ष। शुबरतन के बारे में मित्रो यहां मैं आपको बताना चाहूँगा किसी भी व्यक्ति को राशी रतने धारन नहीं करना चाहिए। कुंडली अनुसार रतने धारन करने पर देखने को मिलते हैं स्रेष्ट परिनाम। तो आईए जान लेते हैं किन-किन वर्षों में मिलती है इने सफलता जो करियर को देती है एक स्रेष्टम का। डिनामाक्षर वाले जातकों के लिए शास्त्रमत अनुसार जिस वर्ष को बताया गया है सर्वस्रेष्ट बताये गए वर्षों का सदुप्योक कर आप बदल सकते हैं अपनी किस्मत कलिसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हम बात करेंगे इनामाक्षर वाले जातकों के बारे में आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई है जानकार यह आपको पसंद आएगी अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद